Hello learners, this is Ritu Sharma, welcome back to EduFlight. आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे आपका CTET का सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो होता है आपका CDP का, Piaget's theory of cognitive development. यहाँ से आपके CTET में तीन चार क्वेश्चन हर बारी आते ही आते हैं और अगर आप पेपर वन और टू दोनों दे रहे हो ना तो दो तीन क्वेश्चन आपको इसमें पेपर वन में मिल जाएंगे इसमें से और दो तीन क्वेश्चन आपको पेपर टू में मिल जाएंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है और हम यहाँ पे पूरा डिस्कस करेंगे इसको अच्छे से डिटेल में। और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगी ना उसकी, उसमें हम इससे रिलेटेड सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है डिस्कस करेंगे ताकि आपको आइडिया हो जाएगा कि इस थ्योरी में से किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है ये, कितने ज़्यादा क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं। अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरी कोई भी वीडियो आती है ना तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और ऐसी ही आगे भी आपकी इंपॉर्टेंट वीडियोस आती रहेंगी। शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। जो पियाजे हैं इनका पूरा नाम है जीन पियाजे। इनकी जो थ्योरी है ये कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी है और ये क्या थे, एक आपके चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट थे। जीन पियाजे क्या थे, चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट थे और उन्होंने जो थ्योरी दी थी आपकी किसकी दी थी, cognitive development की थ्योरी दी थी। ये बोलते हैं कि जो बच्चा होता है ना, अपना जो नॉलेज होता है वो खुद से कंस्ट्रक्ट करता है अपने एनवायरनमेंट को एक्सप्लोर करके। जैसे जैसे बच्चा एनवायरनमेंट को एक्सप्लोर करेगा, एनवायरनमेंट को एक्सप्लोर करेगा, जैसे जैसे वो अपनी नॉलेज खुद से कंस्ट्रक्ट करेगा, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिविस्ट भी बोला जाता है। दो तीन जो साइकोलॉजिस्ट हैं आपके, उन्होंने कंस्ट्रक्टिविस्ट पे बहुत फोकस करा है, कंस्ट्रक्टिविज्म पे। उनमें से एक आपके जीन पियाजे भी, जिन्होंने बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्टिविज्म पे फोकस करा है कि बच्चा खुद से कंस्ट्रक्ट करता है अपनी नॉलेज को एनवायरनमेंट को एक्सप्लोर करके। ये क्या बोलते हैं, intelligent is not fixed trait but process. जो इंटेलिजेंस है ना आपकी, वो कोई फिक्स्ड ट्रेट नहीं है कि एक बार आ गया तो आ गया या फिर नहीं आया तो कभी नहीं आएगा। ये क्या होती है, एक प्रोसेस होती है जो कि लाइफ टाइम चलती रहती है। अगर ये cognitive development को देखें तो ये दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक बायोलॉजिकल मैचुरेशन के जैसे जैसे आप बायोलॉजिकली मैच्योर होते जाते हो ना, आपका जो cognitive development है वो और ज़्यादा होने लगता है। और दूसरा ये फोकस करते हैं किस पे, इंटरेक्शन विद द एनवायरनमेंट पे, कि जितना ज़्यादा आप अपने एनवायरनमेंट को खुद से एक्सप्लोर करता है एक बच्चा, उसका जो cognitive development है उतना ही ज़्यादा होता है। एनवायरनमेंट पे उतना ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, ये फोकस करते हैं किस पर, कि बच्चा खुद से एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्शन करके अपनी नॉलेज को खुद से कंस्ट्रक्ट करता है। फिर इनकी थ्योरी का जो मेन पार्ट है ये क्या है, स्कीमा। ये बात करते हैं स्कीमा की कि जो बच्चा अपने माइंड में स्ट्रक्चर बना लेता है, पैटर्न बना लेता है किसी चीज़ को लेकर, इंफॉर्मेशन को लेकर, उसको ये क्या बोलते हैं, स्कीमा बोलते हैं। ठीक है, जो आपके साइकोलॉजिकल स्ट्रक्चर होते हैं ना, लाइक बच्चे ने एक चीज़ को देखा, एक डॉग को देखा, उसने एक स्कीमा बना ली कि अच्छा ये डॉग है, इसके चार पैर हैं, ये छोटा सा है, जिसके चार पैर हैं वो डॉग है, तो उसके अंदर एक स्कीमा बिल्ड हो गया कि डॉग का ये होता है, उसने पिक्चर बना ली अपने माइंड में डॉग कैसा होता है, ठीक है। स्कीमा को ही हम लोग कभी-कभी बिल्डिंग ब्लॉक्स भी बोल देते हैं, जो आप अपने माइंड में बिल्डिंग ब्लॉक्स बना लेते हो, या फिर मेंटल या फिर आपके साइकोलॉजिकल स्ट्रक्चर या ऑपरेशन को भी हम क्या बोलते हैं, स्कीमा बोलते हैं। जो आपने इन्फॉर्मेशन मिली ना उसको अपने माइंड में बिठा लिया, उसी को हम क्या बोलते हैं, स्कीमा बोलते हैं। अब एक स्कीमा आपने बना लिया किसी चीज़ को लेकर के ये पर्टिकुलर चीज़ ऐसी होती है, जैसे कि उसने बोला कि जिसके चार पैर होते हैं ना वो डॉग होता है, एक बच्चे ने ये बोला, ठीक है। तो अब ये बात आती है कि क्या इस स्कीमा को मॉडिफाई किया जा सकता है, चेंज किया जा सकता है? तो बिल्कुल स्कीमा को आप चेंज कर सकते हो। जैसे जैसे आपको और इन्फॉर्मेशन मिलती है ना अपने एनवायरनमेंट से, वैसे वैसे आपका स्कीमा क्या है, डेवलप और ज़्यादा होता है और ज़्यादा उसमें आप चेंज कर सकते हो। किस तरीके से, अपनी जो एग्जिस्टिंग इन्फॉर्मेशन है उसको मॉडिफाई करके, और ये किस तरीके से होता है, अकोमोडेशन और एसिमिलेशन की हेल्प से होता है। इसको हम पढ़ेंगे डिटेल में अभी आगे। स्कीमा को ही piaget ने कॉग्निटिव फ्रेमवर्क का नाम दिया है। जो अभी मैंने बताया कि आप अपने माइंड में जो एक फ्रेमवर्क तैयार कर लेते हो ना किसी चीज़ का, ये हेल्प करता है आपको कोई इन्फॉर्मेशन को ग्रहण करने में कि आप अपने माइंड में किसी इन्फॉर्मेशन को किस तरीके से इनटेक कर रहे हो, उसी को हम क्या बोलते हैं, स्कीमा बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी जो मैंने दिया आपको, डॉग का स्कीमा बना लेता है एक बच्चा कि उसके चार पैर होते हैं तो वो क्या है, डॉग है। अब जब आप एनवायरनमेंट में जाते हो अपने स्कीमा को लेकर, तो आपको क्या करना पड़ता है, अपने एनवायरनमेंट में एडजस्ट करना पड़ता है। जब बच्चा स्कीमा बनाने के बाद एनवायरनमेंट में निकलता है तो उसको क्या करना पड़ता है, एनवायरनमेंट में एडजस्ट करना पड़ता है। उसी को हम क्या बोलते हैं, एडेप्टेशन बोलते हैं, अनुकूलन बोलते हैं कि बच्चे ने अडेप्ट कर लिया एनवायरनमेंट को, जो भी उसको इन्फॉर्मेशन मिली है उसके बेसिस पर। अब जो इन्फॉर्मेशन है उसको हमें क्या करना पड़ता है, कभी-कभी चेंज भी करना पड़ता है अकॉर्डिंग टू द एनवायरनमेंट। जब आपको आगे न्यू इन्फॉर्मेशन मिलती है तो वो दो चीज़ में इन्होंने डिवाइड किया है इसको, एसिमिलेशन और एक अकोमोडेशन। एसिमिलेशन को हिंदी में बोलते हैं आत्मसात करना और अकोमोडेशन को हिंदी में बोलते हैं समायोजन करना, ठीक है। अब दो चीज़ें हैं यहाँ पे, एसिमिलेशन एंड अकोमोडेशन, इसको ध्यान से समझना। जो एसिमिलेशन होता है ये क्या होता है, fitting new information into existing schema. अगर आप एग्जिस्टिंग स्कीमा में कोई न्यू इन्फॉर्मेशन फिट कर लेते हो एज इट इज़, जो आपका एग्जिस्टिंग स्कीमा था ना उसी को आप एज इट इज़ फिट कर लेते हो अपने इंफॉर्मेशन को अपने स्कीमा में, उसको हम क्या बोलते हैं, एसिमिलेशन बोलते हैं, राइट। लेकिन जब आप कोई न्यू इन्फॉर्मेशन आती है ना आपके पास, उसको आप फिट तो करते हो अपने एग्जिस्टिंग स्कीमा के अंदर, लेकिन उसको थोड़ा सा मॉडिफाई भी कर लेते हो या चेंज कर लेते हो अपने स्कीमा को, उसको हम क्या बोलते हैं, अकोमोडेशन बोलते हैं। बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ से कि जब आप एज इट इज़ जो इन्फॉर्मेशन आ रही है न्यू, उसको आप एग्जिस्टिंग स्कीमा में क्या कर लेते हो, फिट कर लेते हो सिर्फ, तो उसको क्या बोलते हैं, एसिमिलेशन बोलते हैं या आत्मसात करना बोलते हैं। लेकिन अगर उसी इंफॉर्मेशन को आप अपने एग्जिस्टिंग उस इंफॉर्मेशन के मिलने के बाद अपने एग्जिस्टिंग स्कीमा को आप क्या करते हो, मॉडिफाई कर लेते हो या फिर चेंज कर लेते हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं, अकोमोडेट करना बोलते हैं, यानी कि समायोजन करना। इसका एग्जाम्पल देखो, जैसे एक बच्चे ने देखा कि एक कोई जानवर जा रहा है, उसकी मम्मी ने बोला ये डॉग है, ठीक है, तो बच्चे ने क्या देखा, अच्छा इसके चार पैर हैं और ये डॉग है। फिर उसने थोड़ी देर बाद वो गया एक जू में, कुछ दिन बाद उसके मम्मी पापा उसको जू में लेके गए, ठीक है, वहाँ पे उसने किसको देखा, लॉयन को देखा। किसको देखा, लॉयन को देखा, ठीक है। अब उसने क्या बोला, मम्मी मम्मी देखो डॉग, लॉयन को देख के वो क्या बोल रहा है, डॉग बोल रहा है, ठीक है, क्योंकि उसके ने देखा कि चार पैर वाला मम्मी ने बताया था डॉग है, तो इसके भी चार पैर है लॉयन के, हमें पता है वो लॉयन है, लेकिन बच्चा उसको क्या बोल रहा है, डॉग बोल रहा है। तो उसने क्या करा, उस इंफॉर्मेशन को ना फिट कर लिया अपने एग्जिस्टिंग स्कीमा में कि पहले मेरे माइंड में था ऑलरेडी कि जो बच्चा जिस जानवर के चार पैर होते हैं ना उसको हम क्या बोलते हैं, डॉग बोलते हैं। तो उसने लॉयन को भी क्या बोल दिया, डॉग बोल दिया। फिर उसके बाद उसकी मम्मी ने बताया नहीं नहीं बेटा ये लॉयन है, ये डॉग नहीं है, ये क्या है, लॉयन है। तो फिर उसने क्या करा, अपने स्कीमा को मॉडिफाई किया कि सारे जो जानवर होते हैं ना चार पैर वाले उनको डॉग नहीं बोलते, कुछ कुछ अलग भी होते हैं। फिर उसने ऐसा सो, कुछ सोचा कि सपोज जो आपके गली में या घर में आसपास मिल जाते हैं वो क्या होता है, डॉग होता है, और लॉयन आपको जनरली कहाँ पे देखने को मिलता है, जू में देखने को मिलता है। या फिर आप ये बोल सकते हो कि लॉयन डॉग के कंपेयर करने में थोड़ा सा क्या होता है, बड़ा होता है। तो उस बच्चे ने क्या करा, अपने स्कीमा को मॉडिफाई करा, चेंज करा, फिट तो किया उस इंफॉर्मेशन को लेकिन मॉडिफाई करा अपने स्कीमा को साथ साथ या फिर चेंज करा। इसको क्या बोलते हैं, अकोमोडेशन बोलते हैं। अगर उसकी ये जो इंफॉर्मेशन है मॉडिफाई नहीं करता तो वो सिर्फ कहाँ पर रहता है, एसिमिलेशन पर ही रहता। ओके, तो ये था स्कीमा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता ही आता है, ध्यान रखना। अब बात करते हैं थोड़ा सा यहाँ से देखो और अच्छे से क्लियर होगा आपको ऐसी एसिमिलेशन और एकोमोडेशन। जब बच्चे को पता था कि जिसके चार पैर होते हैं ना वो क्या होता है, डॉग होता है, उसको बता दिया उसकी मम्मी ने कि ये डॉग है, और बच्चे ने देखा कि अच्छा इसके चार पैर हैं, इसको डॉग बोलते हैं। फिर जब उसने कैट को देखा ना, उस बच्चे ने कैट को देखा तो उसने क्या बोला, उस कैट को बोला कि ये तो डॉग है, इसके चार पैर हैं, ये क्या है, डॉग है। तो उसने क्या करा, अपने एग्जिस्टिंग स्कीमा में ना इस इंफॉर्मेशन को उसने कैट को देखा, अच्छा चार पैर है, फिट कर लिया उसने अपने एग्जिस्टिंग स्कीमा में। इसको हम क्या बोलते हैं, एसिमिलेशन बोलते हैं। फिर उसको किसी ने बताया कि नहीं नहीं ये डॉग नहीं है, ये कैट है, और कैट के भी चार पैर होते हैं। फिर उसने बोला कि देखो यहाँ पे ये कैट बोले ना, नहीं मैं डॉग नहीं हूँ, I am a cat.
तब उसने देखा कि अच्छा कुत्ते के भी चार पैर होते हैं लेकिन किसी और के भी चार पैर होते हैं, और ये क्या है, बिल्ली है, जो छोटी सी क्यूट सी होती है ना कुत्ते से ज़्यादा, ये क्या है, बिल्ली है, यानी कैट है। तब उसका, उसने अपनी इन्फॉर्मेशन को क्या करा, एकोमोडेट किया, मतलब उसने फिट तो किया उस इन्फॉर्मेशन को कि इसके चार पैर है, लेकिन अपनी पुरानी इन्फॉर्मेशन को क्या करा, मॉडिफाई भी किया साथ में। तो इसी को क्या बोलते हैं, एकोमोडेशन बोलते हैं। piaget ने जो है चार स्टेजेस दी हैं डेवलपमेंट की, चार स्टेजेस दिए हैं, ये ध्यान रख लेना, कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है कि कितनी स्टेजेस दी हैं piaget ने। तो जो फर्स्ट स्टेज है इसकी, फर्स्ट स्टेज को ये क्या बोलते हैं, सेंसरी मोटर स्टेज बोलते हैं, यानी कि संवेदी पेशीय अवस्था। देखो नाम से समझ में आ रहा है सेंसरी मोटर स्टेज, जो बच्चा है ना अपने सेंसेस के थ्रू लर्न करता है, ओके। और ये जो स्टेज होती है ये बर्थ से लेके टू इयर्स तक होती है, जब बच्चा पैदा होता है उसके दो साल तक अप्रोक्सीमेटली ये स्टेज वर्क करती है उसकी। तो सेंसरी मोटर में क्या क्या होता है, जो बच्चा अपने सेंसेस के थ्रू सीख रहा है, किसी चीज़ को फील कर रहा है, लाइक टच कर रहा है, या अगर उसको कुछ करना होता है, कोई रिएक्शन करना होता है, उसको बताना है कि भूख लगी है तो वो बोल नहीं पाता ना, तो वो क्या करता है, रोने लगता है, अपने सेंसेस के थ्रू काम करता है वो, ठीक है। तो ये क्या होता है, सेंसरी मोटर स्टेज का एक फीचर है। नेक्स्ट इसका करेक्टरिस्टिक्स है क्या, ऑब्जेक्ट परमानेंस, ठीक है। अब ये क्या होता है, देखो जब बच्चा छोटा होता है ना तो उसके सामने आपने सपोज कोई चीज़ रखी है, उसके सामने, बच्चे के सामने ये बच्चा बैठा हुआ है और उसके सामने आपने कोई चीज़ रखी हुई है और आपने उसको क्या करा, छुपा लिया। जैसे हम बोलते हैं ना बच्चे से किसी कोई चीज़ लेने के लिए बिल्ली ले गई, तो उसको क्या लगता है जब वो छोटा होता है बच्चा कि सच में बिल्ली ले गई, अब उसे लगता है वो चीज़ वापस नहीं आएगी। लेकिन धीरे धीरे उसी स्टेज के अंदर, सेंसरी मोटर स्टेज के अंदर ही जब बच्चा बड़ा होने लगता है, दो साल का होने लगता है ना, तब उसके अंदर ये चीज़ आ जाती है कि नहीं नहीं मम्मी पापा ना पागल बना रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होता कि बिल्ली ले गई चीज़, ठीक है। तो उसके अंदर ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाता है कि मतलब अगर कोई चीज़ अभी मेरे सामने से गायब हुई है, that means इसका मतलब है कि वो अभी भी एग्जिस्ट कर रही है, वो मेरे सामने दोबारा से आ जाएगी। इसको क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट परमानेंस बोलते हैं। बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है कि ऑब्जेक्ट परमानेंस किस स्टेज में आ जाती है बच्चों के अंदर, तो वो सेंसरी मोटर स्टेज में ही आ जाती है। नेक्स्ट फीचर क्या है इसका, एब्सेंस ऑफ लैंग्वेज होती है, बच्चा बोल नहीं पाता ज़्यादा, वो रो कर या हंस कर ही अपनी चीज़ों को क्या करता है, एक्सप्रेस करता है अपनी फीलिंग को। गोल डायरेक्टेड एक्शन होता है, मतलब बच्चा किसी एक ही चीज़ के लिए अपना क्या कर रहा होता है, एक्शन कर रहा होता है। उसको फुटबॉल से खेलना है तो वो फुटबॉल पे ही सारा एक्शन लगा देगा। तो गोल डायरेक्टेड एक्शन करता है, किसी एक डायरेक्शन में वो क्या करता है, एक्शंस को करता है। सेपरेशन एंग्जाइटी होती है बच्चे के अंदर, मतलब अगर कोई चीज़ उससे दूर जाती है ना तो वो क्या करता है, रोने लगता है। अगर वो किसी खिलौने से खेल रहा है और उसको आप ले लोगे ना तो वो क्या करेगा, रोने लगेगा। या बच्चे की मम्मी उससे दूर जा रही है किसी काम के लिए तो वो क्या करता है, रोने लगता है, राइट। तो उसको क्या बोलते हैं, सेपरेशन एंग्जाइटी होती है। जो उसको चाहिए ना वो बच्चे को चाहिए ही चाहिए। नेक्स्ट होता है आपका मोटर एक्टिविटी या रिफ्लेक्सेस होता है, मतलब कि वो थोड़ी थोड़ी अपने हाथ पैरों से एक्टिविटी करने लगता है अपनी मोटर स्किल्स को यूज़ करके। और इसकी जो है एक और फीचर ये क्या है, डेफर्ड इमिटेशन। जो बच्चा है ना नकल करने लगता है लोग अपने पेरेंट्स की, जैसे पेरेंट्स करते हैं फ़ोन वगैरह पकड़ते हैं तो वो क्या करने लगता है, उनकी नकल करने लगता है अपने पेरेंट्स को देख देख के, या फिर वो जिनको भी एनवायरनमेंट में देखता है, ठीक है। तो ये कुछ फीचर्स थे किसके, सेंसरी मोटर स्टेज के। आगे चलते हैं, जो हमारी सेकंड स्टेज होती है इसको हम क्या बोलते हैं, प्री ऑपरेशनल स्टेज। इसका नाम क्या है, प्री ऑपरेशनल स्टेज, और हिंदी में इसको बोलते हैं हम पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ये दो से सात साल के बीच होती है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है आपका, हमने फर्स्ट स्टेज के फीचर्स देख लिए। सेकंड स्टेज में जो करेक्टरिस्टिक्स आ जाते हैं बच्चे के अंदर, वो सिंबल्स के को पहचानने लगता है, गेस्चर्स के थ्रू बात करने लगता है, और कहीं ना कहीं लैंग्वेज जो है डेवलप होने लगती है बच्चे की इस स्टेज के अंदर। इसका जो इम्पोर्टेंट फीचर है ये क्या है, ईगोसेंट्रिज्म। जो बच्चा है ना वो इतना ज़्यादा ईगोसेंट्रिक होता है ना, वो बस अपना पॉइंट ऑफ व्यू समझता है, जो वो कह रहा है वो कह रहा है, जो वो मान रहा है वही मान रहा है। आप उसको कुछ भी कहते रहो ऐसा नहीं होता, वो उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देगा, बस वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू को ही देखता है, दूसरों के पर्सपेक्टिव को इनटेक नहीं करता। और यहाँ पे जो सेकंड स्टेज होती है इसके अंदर बच्चा क्या होता है, इलॉजिकल होता है, उसके अंदर उतना ज़्यादा लॉजिक नहीं आया होता। इरिवर्सिबिलिटी ऑफ थॉट होती है। इरिवर्सिबिलिटी ऑफ थॉट का मतलब क्या है, जैसे आपने बोला किसी बच्चे को कि three into five, three into five कितना होता है, फिफ्टीन होता है, ठीक है। तो अब बच्चे को ये तो समझ में आ गया थ्री इंटू फाइव जो है फिफ्टीन होता है, लेकिन बच्चा ये नहीं बता पाएगा कि फाइव इंटू थ्री कितना होता है अगर आप उसको पूछोगे। इसको क्या बोलते हैं, इरिवर्सिबिलिटी ऑफ थॉट। जैसे आपने बता दिया ना वही वो उसको रिवर्स नहीं कर पाता। नेक्स्ट जो इसका फीचर है ये क्या है, सेंट्रेशन, ठीक है। सेंट्रेशन क्या होता है, सपोज एक मम्मी ने क्या करा, दो बच्चे हैं मम्मी के, उन्होंने क्या करा, इसको एक बिस्किट दिया पूरा, एक बच्चे को एक बिस्किट दिया पूरा, और इस वाले बच्चे को ना एक ही बिस्किट ना तोड़ के दे दिया, एक ही बिस्किट क्या कर दिया, तोड़ के दे दिया, ठीक है। अब ये बच्चा क्या कर रहा है, ये बच्चा बोलता है कि रो रहा है, ये बोल रहा है मम्मी ने ना इसको तो दो बिस्किट दे दिया और मुझे सिर्फ एक ही बिस्किट दिया। तो ये क्या है, एक ही एस्पेक्ट को देख रहा है कि उसने यहाँ पे सिर्फ नंबर्स को काउंट करा, उसने ये नहीं देखा कि क्वांटिटी तो सेम ही है। तो इसको क्या बोलते हैं, सेंट्रेशन बोलते हैं कि जो बच्चा जब एक ही एस्पेक्ट को देखता है ना किसी चीज़ के, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सेंट्रेशन बोलते हैं। अगर आप कुछ उसको ब्लॉक्स वगैरह लगाने को दे दोगे तो या तो वो कलर के बेसिस पे लगा देगा या फिर उनको हाइट के बेसिस पे लगा देगा, ठीक है। तो एक ही एस्पेक्ट पे काम कर पाता है बच्चा, उसको क्या बोलते हैं, सेंट्रेशन बोलते हैं। यानी कि वो एक ही एस्पेक्ट्स को, किसी भी चीज़ के एक ही एस्पेक्ट पे ध्यान देता है या उसको देखता है। नेक्स्ट इसका फीचर क्या है, एनिमिज्म। एनिमिज्म देखो क्या होता है, नॉन लिविंग चीज़ों को ना लिविंग बोल देना। जैसे जब हम छोटे थे तो जब कभी मम्मी के साथ कहीं बाहर जा रहे हैं, पापा के साथ बस में कहीं जा रहे हैं, तो हम क्या बोलते थे, आपको तो पता नहीं लेकिन मैंने ज़रूर बोला है कि मम्मी मम्मी देखो पेड़ कितनी तेज़ तेज़ चल रहे हैं, है ना। अब आप एक बात बताओ, क्या पेड़ चलते हैं? नहीं ना। लेकिन वो बच्चा क्या बोल रहा है कि पेड़ कितनी तेज़ तेज़ चल रहे हैं, इसका मतलब वो क्या कर रहा है, नॉन लिविंग चीज़ों को ना लिविंग बता रहा है। तो उसी को क्या बोलते हैं, एनिमिज्म बोलते हैं। और ये किस स्टेज में होता है बच्चों के अंदर, प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर होता है। या फिर एक बच्चा क्या बोलता है, CTET में या किसी और टेट में भी आपको क्वेश्चन आया हुआ था, एक बच्चा क्या बोलता है कि मम्मी मम्मी देखो वो देखो हॉट एंग्री सन। वो बच्चा क्या बोल रहा है सन को, हॉट एंग्री। अब ये जो एंग्री वाला होता है ये किसमें होता है, ह्यूमंस में होता है ना, ये जो फीचर होता है ना एनिमल्स में होता है, लेकिन वो किसको बोल रहा है, सन को बोल रहा है, तो इसको भी क्या बोलते हैं, एनिमिज्म बोलते हैं। नेक्स्ट जो होता है इसका फीचर ये क्या होता है, सिंबॉलिक थॉट। बच्चा सिंबल्स को समझने लगता है, सिंबल्स की जो थिंकिंग होती है उसके अंदर जनरेट हो जाती है। जैसे कि अगर आप बच्चे को बोलोगे ना एप्पल, तो उसके माइंड में ना वो स्कीमा जो है वो बिल्ट हो जाएगी, अच्छा ये एप्पल होता है, तो उसको क्या बोलते हैं, सिंबॉलिक थॉट आ जाता है बच्चों के अंदर। नेक्स्ट इसका फीचर है make believe play. Make believe play का मतलब क्या है कि बच्चा जैसे छोटे में होता है ना, बच्चा डॉक्टर डॉक्टर खेल रहा है, या फिर घर घर खेलते हैं बच्चे, स्कूल स्कूल खेलते हैं, कोई टीचर बन गया कोई स्टूडेंट बन गया, तो वो क्या करते हैं, प्रिटेंड प्ले भी बोलते हैं इसको, प्रिटेंड करने लगते हैं अपने आप को किसी और की तरह, या इसी को क्या बोलते हैं, मेक बिलीव प्ले भी बोलते हैं। ये देखो यहाँ पे बच्चा क्या कर रहा है, अपने टेडी बियर के साथ ना डॉक्टर डॉक्टर खेल रहा है, इसको वो पेशेंट समझ रहा है और खुद को क्या कर रहा है, डॉक्टर समझ रहा है। इसी को क्या बोलते हैं, मेक बिलीव प्ले बोलते हैं। या फिर बच्चे क्या करते हैं ना, अपने टेडी बियर को जो भी वो खा रहे होते हैं अपनी मम्मी को बोलते हैं मम्मी टेडी बियर को भी खिलाओ, इसको भी भूख लगी है या फिर इसको भी सोना है, तो ये क्या होता है, मेक बिलीव प्ले होता है। नेक्स्ट इसका फीचर क्या है, कॉज एंड इफेक्ट, और इसी को हम बोलते हैं, बच्चे के अंदर कॉज एंड इफेक्ट नहीं होता, ट्रांस डिडक्टिव रीजनिंग होती है। जैसे एक बच्चा बोल रहा है कि मम्मी आज धूप है, आज कपड़े सूख जाएंगे, लेकिन अगले दिन उसने देखा कि बारिश का मौसम है, तो वो बोलता है मम्मी मम्मी आज धूप नहीं है, आज कपड़े नहीं सूखेंगे। तो वो क्या कर रहा है, एक ही कॉज और इफेक्ट पर फोकस कर रहा है कि अगर सन होगा तो कपड़े सूखेंगे, सन नहीं होगा तो कपड़े नहीं सूखेंगे। इसको क्या बोलते हैं, ट्रांस डिडक्टिव रीजनिंग। तो ये कुछ फीचर्स थे किसकी, प्री ऑपरेशनल स्टेज के, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ये फीचर्स, इनको देख लेना क्योंकि आ जाता है आपका कि ये ये फीचर्स जो हैं आपके कैरेक्टरिस्टिक्स किस स्टेज में मिलते हैं। थर्ड जो स्टेज होती है इसका नाम क्या है, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, यानी कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ये कब तक होती है, सात से ग्यारह साल तक होती है, या फिर सात से बारह साल भी कभी कभी लिखा रहता है। अब यहाँ पे क्या था, बच्चे के अंदर लॉजिकल रीजनिंग नहीं थी, बच्चा कैसा था, इलॉजिकल था। लेकिन थर्ड स्टेज में पहुँचते पहुँचते बच्चे के अंदर लॉजिकल रीजनिंग आपकी आ जाती है, वो लॉजिकली सोचने लगता है। और इसमें क्या था, सेकंड स्टेज में आपका सेंट्रेशन था, बच्चा एक ही एस्पेक्ट को देख रहा था, लेकिन थर्ड स्टेज में बच्चा दोनों सारे एस्पेक्ट्स को देने, देखने लगता है। जैसे कि वो अभी जो मैंने बिस्किट वाला एग्जांपल दिया था, अब वो वहाँ पे बच्चा बोलेगा नहीं नहीं मम्मी आपने दोनों को इक्वल दिया है, क्योंकि उसी में से एक में से उसको आधा कर देने, इसलिए उसके पास दो बिस्किट हो गए। तो डिसेंट्रेशन आ जाता है यहाँ पे थर्ड स्टेज में बच्चे के अंदर। रिवर्सिबल थिंकिंग होती है, अगर आप बताओगे थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन होता है तो बच्चे को समझ में आ जाएगा कि फाइव इंटू थ्री भी फिफ्टीन होता है।
नेक्स्ट इसमें क्या होता है, बच्चे के अंदर कंजर्वेशन होता है। कंजर्वेशन क्या होता है, इसको हिंदी में बोलते हैं संरक्षण। यहाँ पे समझते हैं कंजर्वेशन को। देखो, एक बच्चे के सामने किसी टीचर ने ना दो इक्वल ग्लास रखे और उसमें इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर डाला और बच्चे से पूछा कि बताओ दोनों में से किसमें ज़्यादा पानी है। तो बच्चे ने बोला कि दोनों में इक्वल है, उसको दिख रहा है कि दोनों में इक्वल पानी है। उसके बाद क्या करा बच्चे, टीचर ने ना एक गिलास उठा के इसी में से एक ऐसी पतले गिलास में पानी को डाल दिया, पतली बोतल में पानी को डाल दिया। अब बच्चे के सामने जब दोनों ग्लास रखे गए तो बच्चे से पूछा कि आप बताओ किसमें ज़्यादा पानी है। तो ये जो लंबा वाला ग्लास है ना, बच्चा बोल रहा है इसमें ज़्यादा पानी है। अब यहाँ पे देखो, खुद बच्चे के सामने डाला था ना उस पानी को, तो तभी भी वो बच्चा क्या बोल रहा है इसमें ज़्यादा पानी, क्योंकि उसमें लैक ऑफ कंजर्वेशन है, अभी उसके अंदर कंजर्वेशन नहीं आई। तो जब बच्चा ये बताने लगे कि ये दोनों ग्लासेस जो है ना उनमें इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कंजर्वेशन बोलते हैं। कंजर्वेशन का मतलब क्या है कि क्वांटिटी जो है अनरिलेटेड होती है फिजिकल अपीयरेंस से, क्वांटिटी मैटर करती है, फिजिकल अपीयरेंस मैटर नहीं करता। लेकिन जब उसके अंदर कंजर्वेशन नहीं है तो बच्चा क्या कर रहा है, उसके सिर्फ फिजिकल अपीयरेंस को देख रहा है किसकी हाइट ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि अभी उसके अंदर कंजर्वेशन नहीं आई। लेकिन थर्ड स्टेज में ना बच्चे के अंदर कंजर्वेशन आ जाती है और वो समझ जाता है कि मेरे सामने ही तो पानी डाला है ना, इक्वल पानी है, और इन दोनों ग्लासेस में क्या है, इक्वल पानी है। इसको बोलते हैं कंजर्वेशन, जो कि थर्ड स्टेज में बच्चे को आ जाती है। नेक्स्ट फीचर होता है इसका सीरिएशन, मतलब बच्चे को ऑर्डर में लगाना आ जाता है, सीरिएशन की समझ उसके अंदर हो जाती है। अगर आप एक बच्चे को बोलोगे ना कि कुछ ब्लॉक्स दिए हुए हैं उनको बड़े से लेके छोटे साइज में लगाओ या फिर छोटे से लेके बड़े साइज में लगाओ, तो वो इस चीज़ को कर लेगा। फिर बच्चे के अंदर क्लासिफिकेशन भी आ जाती है। अगर यहाँ पर डिफरेंट कलर्स के ब्लॉक्स दिए हुए हैं और आप उसको बोलोगे कि डार्क कलर को अलग कर दो और लाइट कलर को अलग कर दो, तो वो बच्चा कर देगा। या फिर आप बोलोगे ना ब्लू वाले ब्लॉक को अलग कर दो और ग्रीन वाले ब्लॉक को अलग कर दो, तो वो कर देगा, क्योंकि उसके अंदर क्लासिफिकेशन आ चुकी है, क्लासीफाई करने लगता है वो चीज़ों को। नेक्स्ट फीचर है इसका कॉन्क्रीट थिंकिंग। देखो लॉजिकल तो सोचने लगता है बच्चा यहाँ पे, लेकिन जो उसकी थिंकिंग होती है ना अभी भी कॉन्क्रीट होती है, वो उन्हीं चीज़ों के बारे में सोच पाता है जो उसने देखी हुई है या फिर जो उसके सामने है। जो चीज़ें उसने नहीं देखी है या कभी नहीं सुनी है ना, उनके बारे में वो सोच नहीं पाता, उसको क्या बोलते हैं, कंक्रीट थिंकिंग। नेक्स्ट होता है बच्चे के अंदर यहाँ पे इंडक्टिव रीजनिंग आ जाती है। वो एग्जाम्पल्स के थ्रू जो है आपको फॉर्मूले वगैरह अगर उसको आप बताओगे तो वो उन चीज़ों को समझने लगेगा। और एक और फीचर होता है इसका, इसके अंदर ट्रांजिटिविटी आ जाती है। ट्रांजिटिविटी का मतलब क्या है, अगर आप बच्चों को बोलोगे कि A is more than B और B is more than C, तो वो बता देगा कि यहाँ पे ए जो है ना वो सी से बड़ा है। ट्रांजिटिविटी भी बच्चे के अंदर आ जाती है। जो नेक्स्ट स्टेज होती है हमारी, ये क्या है, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, और ये piaget की लास्ट स्टेज है। इसको बोलते हैं हम औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। और ये 11 या 12 से अबव जो भी होता है, इसको कोई फिक्स नहीं करा है इन्होंने, 12 से या 11 से अबव जो भी आपका रहता है डेवलपमेंट, वो क्या है, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज के अंदर आ जाता है। अब देखो जो आपकी कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज थी ना, उसके अंदर बच्चे के अंदर कॉन्क्रीट थिंकिंग होती है, लेकिन फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में ना उसके अंदर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आ जाती है और हाइपर डिडक्टिव रीजनिंग वो करने लगता है। एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग का मतलब जो चीज़ों को उसने नहीं भी देखा ना, अगर उसको आप बताओगे, जैसे कि आप उसको सोलर सिस्टम पढ़ाते हो तो वो उन चीज़ों को समझने लगता है कि एग्जैक्टली सोलर सिस्टम है क्या, अगर उसको आप ठीक से पढ़ाओगे तो। हाइपर डिडक्टिव रीजनिंग आ जाती है, बच्चा लेट करने लगता है चीज़ों को, अज्यूम करने लगता है, या फिर मेटाकॉग्निशन या फिर रिफ्लेक्टिवनेस आ जाती है बच्चे के अंदर। अब यहाँ पे मेटाकॉग्निशन क्या होता है, जब आप बच्चा अपने थॉट के बारे में सोच सोचने लगता है ना, तो उसको क्या बोलते हैं, मेटाकॉग्निशन बोलते हैं। तो ध्यान रखना ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग किस में होती है, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में, और कॉन्क्रीट थिंकिंग कब होती है हमारी कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज में। इनका ईयर जरूर ध्यान रखना। जो आपकी सेंसरी मोटर स्टेज थी इसका जो टाइम था वो क्या था हमारा, बर्थ से लेके टू इयर्स तक, ठीक है। फिर आई आपकी क्या, प्री ऑपरेशनल स्टेज, उसमें जो आपका टाइम था वो क्या था, टू से लेके सेवन ईयर तक। फिर कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज में क्या था, सेवन टू इलेवन, और जो आपकी लास्ट है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज वो क्या है आपका इलेवन से लेके अबव, ओके। और इनको सीरियस वाइज सीरियल वाइज ही याद रखना, सेंसरी मोटर, फिर प्री ऑपरेशनल, फिर concrete operational and then formal operational. आगे चलते हैं, एक चीज़ और बोलते हैं piaget कि जो डेवलपमेंट होती है ना बच्चों की, डिसकंटिन्यूअस होती है। डिसकंटिन्यूअस का मतलब है एकदम लीनियर नहीं चल रही है, स्टेजेस में हो रही है ना। जैसे हमने देखा पहले फर्स्ट स्टेज थी, उसमें बच्चे ने कुछ सीखा, फिर जब वो सीख लिया तो फिर उसने उस चीज़ ने हेल्प करी उसको आगे वाली स्टेज में मूव करने की। तो जो डेवलपमेंट होती है ना वो स्टेजेस में होती है, ना कि कंटिन्यूअस होती है। ये चीज़ ध्यान रखना, ये कंटिन्यूअस डेवलपमेंट होती है। कभी कभी ग्राफ आ जाता है कि piaget ने कौन सा वाला दिया है, तो ऐसे बोलते हैं जो piaget हैं कि वो स्टेजेस में होती है, ना कि कंटिन्यूअस होती है। इस तरीके से piaget कभी भी सपोर्ट नहीं करते हैं इसको, डेवलपमेंट को। डिसकंटिन्यूअस का एक और मतलब क्या होता है, यहाँ पे जो स्टेजेस है ना, स्टेजेस आर इनवेरिएंट, यानी कि फिक्स्ड है स्टेज, आप किसी भी स्टेज को स्किप नहीं कर सकते। अगर आप बच्चे के अंदर जो सेंसरी मोटर में फीचर होते हैं वो नहीं आए तो बच्चा प्री ऑपरेशनल में एंटर नहीं कर पाएगा। ऐसा नहीं है कि सेंसरी के बाद बच्चा सीधे कंक्रीट ऑपरेशनल में एंटर कर जाएगा। कोई भी स्टेज आप स्किप नहीं कर सकते हो जब तक आपकी पहले वाली स्टेज पूरी नहीं हुई, आप सेकंड स्टेज में एंटर नहीं कर पाओगे। एक इंपॉर्टेंट चीज बोलते हैं यहाँ पे जो piaget हैं, चिल्ड्रन आर लिटिल साइंटिस्ट, यानी कि मिनिएचर ऑफ अडल्ट। piaget बोलते हैं जो बच्चे होते हैं ना वो अडल्ट ही होते हैं, उन्हीं की तरह सोचते हैं, बस उनका सोचने का तरीका क्या होता है, अलग होता है। तो मिनिएचर ऑफ अडल्ट बोला है piaget ने बच्चों को, और लिटिल साइंटिस्ट भी बोला है piaget ने बच्चों को। एक और चीज़ है यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में आ जाती है, children thinking is differs in kind from adult than in amount. मतलब अमाउंट में कोई फर्क नहीं होता, बड़े सोचते हैं वैसे ही उतना ही बड़े बच्चे भी सोच लेते हैं, लेकिन उनका जो सोचने का तरीका होता है ना वो क्या होता है, डिफरेंट होता है। तो children thinking is differ in kind from adult than in amount, okay.
तो ये थी पियाजे की थ्योरी। आई होप जितना भी हमने यहाँ पे करा है ना आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। और इससे नेक्स्ट जो आपकी वीडियो आएगी ना उसमें हम सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे पियाजे से रिलेटेड जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि रिपीट कर जाते हैं वही सारे क्वेश्चन। तो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे उसको।